हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो दे सेवेज जॉइंट हमारे जो आर्ट एंड कल्चर की सीरीज चल देती जो काफी टाइम से रुप्य होई थी कुछ सरकॉंटेंस से गाय तो उस वज़े से आर्ट एंड कल्चर की वीडियो में अपलोड नहीं कर पा रहा था तो इसको कंटीनू क अर्ट एंड करते हैं लास्ट लेक्चर में हमने मुगल के जूर्ली मुगल पर उनका ऑर्किटेक्ट्चरत डिसकस किया था जैसे कि बाबर हो गया हो माई हो गया पर उनके टाइम में ज्यादा आर्ट एंड नहीं हो पाया वे ज्पलपनेन डिषे अई इंट्रेस्ट लिया इसको development करने के लिया art and architecture में तो start करते हैं अकबर से आप इसकी PDF हमारी website से download कर सकते है लिंक नीचे है इसका अकबर अकबर ने काफी keen interest लिया काफी interest लिया art and architecture के अंदर की principle features था अकबर का architecture का उसने red stone का ज्यादा use किया ठीक है और एक two door arch को introduce किया उन्होंने इंडियन architecture के अंदर two door arch के होते हैं four arch centered arch होड़ती है और depressed होती है यह मतलब low होती है और wide होती है ठीक है और इसका जो apex होता है pointed होता है तो यह देखें गई low है ठीक है ज्यादा height नहीं है इसकी और wide है ठीक है चोड़ी है और w e है ठीक है और four centered centered है तो one two three four इदर देखें इदर ठीक से देखें one two three four four centered arch है और जो arch होती है और pointed इसका apex है ठीक है गई गईस अपेक जो है इसका pointed है तो two door arch यहाद रखें है किसने introduce कि अकबर ने और red stone का जादा sandstone का जादा use किया गया prominent construction देखें अकबर के time में अकबर ने आगरा फोर का construction श्टाइट गया था around 1565 में ठीक है initial structure अकबर ने complete गया पर उसके बाद उसके grandson जो थे सहाजा सहाजा ने grandson को sorry सहाजा ने जो कि अकबर के grandson था उसने जो आगरा फोर्ट था उसका construction आगे बनाया और उसको complete गया तो उसमें जो आगे जो आगरा फोर्ट के अंदर जो construction एड के गया सहाजा ने किया मूती मजज़द एड की सहाजा ने दिवान आम जिसको public audience hall का जाता है जाजा ने एड किये भी दिवान एक हास private audience ठीक है जिसमें private audience होती थी उसको भी जाजा ने बनाया जहांगीर महल हो गया शीष महल हो गया एक garden बनाया इंसाइड इस फोर्ट के अंदर उसको चार बाग style में डिवलप के चार बाग style में previous lecture में डिसकस कर चुका है क्या होते गाई चार एक जैसे की गाड़न उसको चार identical garden में डिवाइड कर दिया जाता है जिसे हो 1,2,3,4 चारो गाड़न एक तरके से होता और बीच में चारो बीच में से पानी होता है ठीक है तो इसको केते हैं चार बाग style वाकि आपसको डिटेल में पिछले lecture में जाके दे सकते हैं प्रिवस lectures का अंदर यह है आगरा फोट ओके गाई आगाई चलते हैं फतेफुर सीगरी ठीक है अकबर ने डिवलप करी थी निउ कैपिटल सेटी के तोर पे अकबर ने फतेफुर सीगरी डिवलप करी थी इसमें यूनिक ब्लेंट देखने को मिलता है हिंदू और पर्शन इस्टाइल का ओके गाई जियात रखें है इंपोर्टेंट है ठीक है कोशन भी आया है फतेफुर सीगरी से लेटेट 2018 UPSC के अंदर ठीक है और इसमें रेड इस्टोन का ज़्यादा यूज किया गया है फतेफुर सीगरी के अंदर जो का इस्ट्रक्शन है ठीक है इंपोर्टेंट आर्किटेक्ट्चर इंसाइड है बुलंद दरवाजा पंच महल जोदा भाई पहले सलीम चिस्ती तॉम अकबर जो था डिसिपल था शिश्चे था सलीम चिस्ती का ठीक है और इसके अंदर हमें फाइने जाली वर्ग देखने को मिलता है सलीम चिस्ती तॉम के अंदर इबादत खाना अकबर इसके अंदर जो डिफरेंट रिलीजियस लीडर होते थे उनसे मीट करता था उनसे डिस अधर इसके बारे में समझता था गोविन देव जी टेमपल जो व्रिद्धावन में वो 191590 में राजा राम मोहन जो एंबेर के एंबेर एंबेर ता है जेपूर में ठीक है जेपूर एंबेर के किंग थे राजा थे अकबर ने उन्होंने ये बनवाया था और अकबर ने इस कोई है और जोदा ऑाई पहले से बना वाए ठीक है जहांगीर долго पेंटिंग पर रहा ना की आरकिटेक्टोर है मतलब जादा से देखन नहीं गया जहांगीर के टाइम में completed उसने अकबर का टॉम था जो सिकंद्रा में था सिकंद्रा खाया आगरा में ठीक है उसको complete किया अपना खुद का टॉम बनाया लाहूर में मूति मजजित बनाई लाहूर में सालिमार भाग बनाया कश्मीर में और देखेंगे तो उसकी जो वाइप थी नूर जा उसने भी कु क्वाइट मारबल से completely बना हुआ है इस टाइम वाइट मारबल का प्रिवलेंस ज्यादा देखने को मिनने लगा याद रखेएगा यह स्टेट्मेंट यह देख लीजिए अकबर टॉम है और यह जहांगी टॉम है यह शालिमार बाग कश्मीर का और यह इमात उद्दॉला का टॉम है जो की नूर्जाने बनवाया था देखें मारबल वर्केस के अंदर नेस्ट शांजा शांजा मुगल आर्किटेक्चर का जो शांजा की टाइम में अपने क्लाइमेक्स पे पूचा ठीक है इसको गोल्डन एज भी कहा जाता है ठीक है मुगल एज की तो क्लाइमेक्स इसको अधिक पूचर मतलब एक श्टाइलिक फीचर पोच गया मुगल आर्किटेक्चर ताजमील इसको पी तो किसको मेमोरी में बनाया था जाना में मैमुरी ऑफ अर जुमन बानो बेगंभल जिसको मुम्ताज महल के नाम से भी जाना जाता है Okay, features देख लीजे, calligraphy, calligraphy क्या होती है? एक writing scale होती है, उसको architecture मतलब एक stylic way में लिखा जाता है, जिसको architecture के अंदर use किया गया, ठीक है? तो आप previous lecture में जाती है, इसके बारे में detail में देख सकते है, पितरा, दुआ वर्क्स भी हमने previous lecture में डिसकस कि लिया तो यह थो प्रियूस लेक्चर में डिस्क्रस क्या हुआ है पढ़ सकते हैं जाके देख सकते हैं चार बाग स्टाइल हो गया यूज ऑफ वाटर प्रेमेसे सब टेकॉरेशन वाटर का यूज क्या गया ताजमेल के अंदर ठीक है तो यह इसके फीचर्स है कालिग्राफी पितरोदोरा वर्ग पॉर्ट साइटनिक टेक्नीक चार बाग स्टाइल वाटर का यूज ठीक है अधर मॉनुमेंट देख लेते हैं चार बाग स्टाइल किये गए शांजा के दुआरा रेड़ फोर्ट जो की देली में है जामामजद देली, शालिमाרबाग, लाहोर, टीटी ओव साऑजनाबाद ठीक है देली का यह पार्ट ए ठीक है और देली का ही पार्ट है जो की शाहजा ने बनवाई थी पिकोज थृण फाइनेस एक्जांपल ओफ मेटा वर्क इन दिस पिरेट ठीक है शांजा ने बनवाया था पिकोग थ्रोन ठीक है मेटल वर्क के याद रहे यह इमेज है पिकोग थ्रोन की पर देखे जो ओरिजिनल थ्रोन था वो नादिर्शा ले गया था 1739 में पर्शया का एंपरेर था कौन था नादिर्शा तो बैटल ओफ करनाल हुई थी बैटल ओफ करनाल कब हुई थी 1739 में 1739 किस की बीच में हुई थी नादिर्शा और मुगल एंपरेर था मोहमाश्या ठीक है मोहमाश्या जिसको रंगीला के नाम से भी जाना जाता है तो एगनम मतलब यूजलेस रूलर था और उसको रोप नहीं पाया और बैटल ने हार गया तो नादिर्शा इसको अपने साथ लेके चला गया बाद में इसका रेपलिका बना गया है हमायू टॉम जो था मुगर एंपरर हमायू का टॉम था जो कि देली में है और यह बनवाया था जो हमायू की फ़र्ष्ट वाइप थी एंपरस बेगा बेगम ठीक है जिसको हाजी बेगम के नाम से भी जाना आता है 15, 16, 19, 17 की पिरेड़ में बनाया था और मिर्जा मिर्जा ग्यास यह कौन था परशना आर्किटेक्चर था जिसने बेगा बेगम ने इसको अपॉइंट किया था बनाने के लिए ठीक है तो याद रखेगा आप तो हमायू टॉम कहा है देली में है यह याद रखने के जुरूत नहीं है आर्किटेक्चर का नाम याद रख ल इसा मंगबरा था इंडिन सबकॉंटिनेंट का और यूनेश को वर्ड हरेटेस साइट डिकलेयर किया गया इसको 1993 में यह एक इंपोर्टेंट पॉइंट है यूनेश को साइट है हुमयू टॉम बीपी का मंगबरा यह औरंगाबाद महराश्रा में है औरंजब के सन आजम न इसको सेकें टाजमेल भी का जाता है और इसको डटकनी ताज औरंगाबाद में है यह महराश्रा के इसमें अरुणजब के टाइम में जो था हम देख सकते हैं मुगल आर्किटेक्चर जो था डिकलाइन में आया ठीक है और जो मुगल इंपार था उसकी जो इक्नोमी इस्ट सकते हैं तो इकनोमिक जो था वो भी डिग्रेडेशन हो रहा दा मुगल एंपार का साथ के साथ है होगी गाइस थेंक्यू फर वाचिंग नेक्ट लक्चर में हम इसको कंटीनु करेंगे हमारी सीरीज को शेयर विद अधर टो एक्सपेंड नोलेश सेव टाइम सेव वाइड लाइफ और प्रोडेक्ट एंवारेमेंट थेंक्यू गाइस थेंक्यू सो मच पर वाचिंग